नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका एग्जाम गुरु एकेडमी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। आज हम चर्चा करेंगे वर्ष 2017 के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स पे और देखेंगे कि वर्ष 2017 में कौन-कौन सी राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं हुई हैं और कौन-कौन सी राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय नियुक्तियां हुई हैं, किस व्यक्ति को किस चीज़ का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। देखिए, ये जो मैं वीडियो सीरीज अपलोड करने वाला हूँ वर्ष 2017 के करंट अफेयर्स का, इसमें आपको मिलेगा वर्ष 2017 की प्रमुख नियुक्तियों से संबंधित प्रश्न, वर्ष 2017 के प्रमुख सम्मान से संबंधित प्रश्न और भारत सरकार तथा भारत के विभिन्न राज्यों की प्रमुख योजनाओं के बारे में आपको जानकारी मिलेगी कि भारत सरकार द्वारा तथा भारत के विभिन्न राज्य सरकारों द्वारा कौन-कौन सी प्रमुख योजनाएं लॉन्च की गई हैं और भारत के राज्यों के मुख्यमंत्री और राज्यपालों के नाम मिलेंगे आपको सारे करंट अफेयर के प्रश्नों के साथ साथ तथा भारत तथा विश्व के विभिन्न सम्मेलन और उसकी थीम के बारे में आपको जानकारी मिलेगी कि सम्मेलन में कौन सी थीम थी और कौन सा सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया और विश्व की विभिन्न संस्थानों एजेंसियों द्वारा दी गई भारत की रैंकिंग, यानी कि किस संस्थान ने या फिर किस एजेंसी ने भारत को कौन सी रैंकिंग दी है, इसके बारे में प्रश्न मिलेंगे। और 2017 में भारत तथा विश्व के खेल जगत से जुड़े सभी करंट अफेयर्स मिलेंगे। तो इतनी चीज़ें आपको मिलेंगी इस टोटल वीडियो में और मैंने कोशिश किया है कि आपको जो है सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं इसमें मिल जाएं इस वीडियो सीरीज में। तो आप जो है बहुत ही ध्यान से देखिएगा पूरे वीडियो को। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकॉन पर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको इस चैनल से डेली करंट अफेयर्स और जीएस का ऑटोमेटिक अपडेट मिलता रहे। और वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के बाद इसके लिंक को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर भी कर दीजिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, हाल ही में किसे स्विट्जरलैंड में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये व्यक्ति हैं सीबी जॉर्ज। तो आपको याद रखना है कि सीबी जॉर्ज को स्विट्जरलैंड में भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। अब बात करते हैं स्विट्जरलैंड के फैक्ट की। देखिए, स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न और स्विट्जरलैंड की मुद्रा है स्विस फ्रैंक। तो आपको याद रखना है कि स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है और मुद्रा है स्विस फ्रैंक। और स्विट्जरलैंड में एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है जो कि स्टेट पीसीएस में और यूपीएससी के एग्जाम में बार पूछा जाता है। तो स्विट्जरलैंड में है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच और इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के कोलोग्नी में। तो आपको याद रखना है कि कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर है यानी कि मुख्यालय है। और जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है इसके फाउंडर हैं क्लास श्वाब और इसकी स्थापना हुई थी 1971 में। तो आपको याद रखना कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच का हेडक्वार्टर है कोलोग्नी स्विट्जरलैंड में, फाउंडर है इसके क्लास श्वाब और विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की स्थापना हुई थी 1971 में। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला पूरी तरह से विद्युत संचालित मालवाहक जहाज लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया है चाइना ने, यानी कि चीन ने अभी हाल ही में दुनिया का पहला पूरी तरह से विद्युत संचालित मालवाहक जहाज लॉन्च किया है। अब बात करते हैं चीन के फैक्ट की। देखिए, चीन की राजधानी है बीजिंग और चीन की मुद्रा है रेनमिनबी और इसकी एक यूनिट है युआन। तो आपको कहीं कहीं प्रश्नों में है युआन भी देखने को मिलेगा। वहाँ पे आपको प्रश्न क्या मिलेगा कि निम्नलिखित में से चीन की मुद्रा कौन है, तो वहाँ आपको जो है रेनमिनबी या फिर युआन में से एक पे टिक करना है। तो आपको दोनों ऑप्शन में नहीं मिलेंगे, आपको या तो रेनमिनबी मिलेगा या तो युआन मिलेगा। और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। तो इतने सारे फैक्ट आपको चीन के बारे में याद रखने हैं, लेकिन सबसे पहले आपको याद रखना है कि हाल ही में चीन ने दुनिया का पहला पूरी तरह से विद्युत संचालित मालवाहक जहाज लॉन्च किया है। तीसरा प्रश्न है, भारतीय मूल की किस महिला को हाल ही में ब्रिटेन की सबसे प्रभावशाली अश्वेत महिला के रूप में चुना गया है? तो ये महिला है गिनी मिलर। तो आपको इनका नाम याद रखना है। तो आपको याद रखना है कि गिनी मिलर को हाल ही में ब्रिटेन की सबसे प्रभावशाली अश्वेत महिला के रूप में चुना गया है। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से फिलीपींस के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो फिलीपींस के वर्तमान राष्ट्रपति हैं रोड्रिगो दुतर्तो। तो आपको याद रखना है कि फिलीपींस के वर्तमान राष्ट्रपति हैं रोड्रिगो दुतर्तो। और फिलीपींस में एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान है जिसका नाम है एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसके बारे में एग्जाम में बार बार पूछता है। खासतौर से मैंने देखा यूपी पीसीएस के एग्जाम में बार बार पूछा गया है और वनडे एग्जाम जो होते रहते हैं एसएससी वगैरह के, इनमें बार बार पूछता है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। तो ये है मनीला फिलीपींस में। देखिए इसका पूरा एड्रेस है Mandaluyong city metro Manila Philippines, लेकिन आपको जो है ऑप्शन मिलेगा केवल मनीला फिलीपींस। तो आपको याद रखना है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक का मुख्यालय है मनीला फिलीपींस में। देखिए जो फिलीपींस है इसकी कैपिटल यानी कि राजधानी है मनीला और फिलीपींस की करेंसी है फिलीपीनी पेसो। तो आपको याद रखना है कि फिलीपींस के वर्तमान राष्ट्रपति हैं रोड्रिगो दुतर्तो और फिलीपींस में है एशियन डेवलपमेंट बैंक और ये है फिलीपींस के मनीला में। और मनीला जो है ये फिलीपींस की राजधानी भी है और फिलीपींस की जो मुद्रा है यानी कि करेंसी है यह है फिलीपीनी पेसो। पांचवा प्रश्न है, हाल ही में सैंतीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला यानी कि thirty seventh India international trade fair 2017 का आयोजन नई दिल्ली के प्रगति मैदान में किया गया। इसकी थीम क्या थी? तो देखिए इस प्रकार के प्रश्नों का आजकल दौर चल रहा है, तो आपको याद रखना है कि जो हाल ही में सैंतीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला यानी thirty seventh India international trade fair हुआ है नई दिल्ली के प्रगति मैदान में, इसकी थीम थी startup India stand up India. तो देखिए आपको याद रखना है, काफ़ी आसान वर्ड भी है और काफ़ी चर्चित वर्ड भी है। तो आपको याद रखना है कि जो हाल ही में सैंतीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला हुआ है नई दिल्ली के प्रगति मैदान में, इसकी थीम थी startup India stand up India. छठा प्रश्न है, नवंबर 2017 में किस राज्य ने उर्दू को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता दी? तो ये राज्य है तेलंगाना। तो तेलंगाना के बारे में आपको याद रखना है कि तेलंगाना ने हाल ही में उर्दू को राज्य की दूसरी आधिकारिक भाषा के रूप में मान्यता दी है।
और तेलंगाना के बारे में चार ऐसे फैक्ट हैं जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, क्योंकि तेलंगाना जो है ये भारत का नवीनतम गठित राज्य है। इसकी स्थापना हुई थी दो जून 2014 को और दो जून 2014 को तेलंगाना जो है भारत का उनतीसवां राज्य बना था। तो आपको याद रखना है कि तेलंगाना जो है ये भारत का उनतीसवां राज्य है और इसकी स्थापना हुई थी दो जून 2014 को। और तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद और तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव और तेलंगाना के गवर्नर हैं ई एस एल नरसिम्हन। तो ये चारों पॉइंट जो है तेलंगाना से संबंधित एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सातवां प्रश्न है, भारत का पहला आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन कहाँ पे आयोजित किया गया? तो ये आयोजित हुआ है छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र में और यहाँ पे एक स्थान है दंतेवाड़ा। तो आपको याद रखना है छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र के दंतेवाड़ा में अभी हाल ही में आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया और ये भारत का पहला आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन है। और ये प्रश्न जो है अभी हाल ही में यूपीपीएससी का एग्जाम हुआ है फॉरेस्ट ऑफिसर का, उसमें पूछा हुआ है। तो आपको इस चीज़ को जो है बहुत ही स्ट्रांगली याद कर लेना है कि भारत का पहला आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र के दंतेवाड़ा में आयोजित हुआ। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ के फैक्ट की। देखिए छत्तीसगढ़ का स्थापना हुआ था एक नवंबर सन 2000 को, यानी कि एक नवंबर 2000 में छत्तीसगढ़ की स्थापना हुई थी और छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं रमन सिंह और छत्तीसगढ़ के गवर्नर हैं बलराम दास टंडन। तो देखिए अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं और छत्तीसगढ़ पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये चारों फैक्ट याद रखने पड़ेंगे कि छत्तीसगढ़ की स्थापना हुई थी एक नवंबर सन 2000 में और छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं रमन सिंह और छत्तीसगढ़ के वर्तमान राज्यपाल हैं बलराम दास टंडन। और सबसे मुख्य बात आपके लिए ये है कि आपको याद रखना पड़ेगा कि भारत का पहला आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन छत्तीसगढ़ के बस्तर क्षेत्र के दंतेवाड़ा में आयोजित किया गया। आठवां प्रश्न है, Bank of America Merrill Lynch के अनुसार भारत कब तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और यह जापान का स्थान ले लेगा? तो देखिए सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा ये कि दुनिया की तीन सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ कौन सी हैं। तो देखिए दुनिया की जो सबसे तीन सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ हैं इनमें पहले नंबर पे है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और दूसरे स्थान पे है चाइना और तीसरे स्थान पे है जापान और हमारा भारत जो है ये छठवें स्थान पे है। तो अभी हाल ही में Bank of America Merrill Lynch ने घोषणा की है कि भारत जो है ये 2028 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और यह जापान का स्थान ले लेगा, ऐसा इसने अनुमान लगाया है। तो आपको याद रखना है कि Bank of America Merrill Lynch ने अभी अनुमान लगाया है, यानी कि अभी घोषणा की है उसने कि भारत जो है ये 2028 तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और ये जापान का स्थान ले लेगा। और साथ ही साथ ये फैक्ट आपको याद रखना है कि दुनिया की तीन सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ कौन-कौन सी हैं। तो दुनिया की सबसे बड़ी तीन सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएँ हैं United State of America, China, Japan. और नौवां प्रश्न है, एयर इंडिया के नए प्रबंध निदेशक यानी कि सीएमडी, जिसको हम कहते हैं चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर, और अध्यक्ष के पद पर किसे नियुक्त किया गया? तो ये नियुक्ति हुई है प्रदीप सिंह खरोला की। तो आपको इनका नाम याद रखना है, एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आपको याद रखना है कि प्रदीप सिंह खरोला को हाल ही में एयर इंडिया के नए प्रबंध निदेशक और अध्यक्ष के पद पर नियुक्त किया गया है।
दसवां प्रश्न है, हाल ही में किसे लोकसभा की पहली महिला महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये है स्नेहलता श्रीवास्तव। तो आपको याद रखना है कि स्नेहलता श्रीवास्तव को हाल ही में लोकसभा की पहली महिला महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो मैंने आपसे पहले भी कहा है कि फ़र्स्ट इवेंट और फ़र्स्ट अपॉइंटमेंट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो आपको याद रखना है कि जो लोकसभा की पहली महिला महासचिव के रूप में नियुक्त हुई हैं, यह है स्नेहलता श्रीवास्तव। ग्यारहवां प्रश्न है, इंडियन स्पोर्ट्स ऑनर्स अवार्ड 2017 में Indian sports person of the year के पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह है मिताली राज और ये भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान है। तो आपको याद रखना है कि मिताली राज को इंडियन स्पोर्ट ऑनर्स अवार्ड 2017 में Indian sports person of the year के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और साथ ही साथ इनको एक सम्मान और दिया गया है और इनको सम्मान दिया गया बेस्ट वुमन प्लेयर का अवार्ड। ठीक है, तो आपको याद रखना है मिताली राज को बेस्ट वुमन प्लेयर का भी अवार्ड दिया गया है इंडियन स्पोर्ट्स ऑनर्स अवार्ड 2017 में। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि इंडियन स्पोर्ट ऑनर अवार्ड 2017 में Indian sports person of the year का अवार्ड दिया गया है मिताली राज को और इनको जो है साथ ही साथ बेस्ट वुमन प्लेयर का अवार्ड भी दिया गया है और इसका आयोजन हुआ था मुंबई में और यहाँ पे रविचंद्रन अश्विन को बेस्ट मेल प्लेयर का अवार्ड दिया गया है और टीम ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है इंडियन वुमेन क्रिकेट टीम को। बारहवां प्रश्न है, हाल ही में किसे जल संसाधन नदी विकास मंत्रालय और गंगा कायाकल्प के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये व्यक्ति हैं उपेंद्र प्रताप सिंह। तो आपको याद रखना है उपेंद्र प्रताप सिंह को हाल ही में जल संसाधन नदी विकास मंत्रालय और गंगा कायाकल्प के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तेरहवां प्रश्न है, हाल ही में किसे नेशनल एंटी प्रॉफिटरिंग अथॉरिटी यानी कि नापा का चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो ये व्यक्ति हैं बद्री नारायण शर्मा। तो आपको याद रखना है कि बद्री नारायण शर्मा को नेशनल एंटी प्रॉफिटरिंग अथॉरिटी का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। चौदहवां प्रश्न है, किस भारतीय व्यक्ति को 2017 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया? तो ये व्यक्ति हैं आपके सौमित्र चटर्जी। तो आपको याद रखना है कि सौमित्र चटर्जी को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान लीजन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया है। तो देखिए यहाँ पे आपको दो चीज़ें पता चल गई कि फ्रांस का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है यह है लीजन ऑफ ऑनर और इससे अभी हाल ही में सम्मानित किया गया सौमित्र चटर्जी को। पंद्रहवां प्रश्न है, हाल ही में भारत किस देश के कृषि निर्यात का सबसे बड़ा उपभोक्ता बन गया है? तो ये देश है यूक्रेन। तो आपको याद रखना है कि भारत जो है हाल ही में यूक्रेन के कृषि निर्यात का सबसे बड़ा उपभोक्ता बन गया है। अब बात करते हैं यूक्रेन के फैक्ट की। देखिए यूक्रेन की राजधानी है कीव और यूक्रेन की मुद्रा है हरिवन्या। तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि भारत जो है ये यूक्रेन के कृषि निर्यात का सबसे बड़ा उपभोक्ता बन गया है और वर्ष 2017 में भारत ने यूक्रेन से कुल 11.3 परसेंट निर्यात किया था।
सोलहवां प्रश्न है, किस चावल को पश्चिम बंगाल के भौगोलिक संकेतक के रूप में नामित किया गया है? तो देखिए, ये चावल काफ़ी चर्चा में था और इस चावल का नाम है तुली पंजजी चावल। तो आपको याद रखना है कि तुली पंजजी चावल को हाल ही में पश्चिम बंगाल के भौगोलिक संकेतक यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेटर के रूप में नामित किया गया है। और देखिए, तुली पंजी चावल जो है ये गौर गैर बासमती खुशबूदार चावल है, यानी कि इसमें जो है फ्रेग्रेंस है, यानी कि इसमें एक खुशबू है, लेकिन ये बासमती चावल नहीं है। तो ये कुछ इस प्रकार से दिखता है। तो आपको यहाँ पे बस एक चीज़ याद रखनी है कि जो तुली पंजजी चावल है इसको पश्चिम बंगाल के जियोग्राफिकल इंडिकेटर के रूप में यानी कि भौगोलिक संकेतक के रूप में नामित किया गया है। सत्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अभिनेता को तुर्की के इस्तांबुल में आयोजित पांचवें इंटरनेशनल बोस्फोरस फिल्म फेस्टिवल में अपनी पहली फिल्म बियॉन्ड द क्लाउड्स के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला? तो ये अभिनेता हैं ईशान खट्टर। तो आपको याद रखना है कि ईशान खट्टर को हाल ही में पांचवें इंटरनेशनल बोस्फोरस फिल्म फेस्टिवल में अपनी पहली फिल्म बियॉन्ड द क्लाउड्स के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। और ये ईशान खट्टर जो हैं ये शाहिद कपूर के छोटे भाई हैं, तो इससे आपको और आसानी से याद हो जाएगा। तो आपको अभी याद रखना है कि ईशान खट्टर को पांचवें इंटरनेशनल बोस्फोरस फिल्म फेस्टिवल में बियॉन्ड द क्लाउड्स के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार मिला है। अठारहवां प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस देश के साथ एयर सेवा समझौते और नई और नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में सहयोग के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किया है? तो ये देश है ग्रीस। तो आपको याद रखना है कि अभी हाल ही में भारत ने ग्रीस के साथ एयर सेवा समझौते और नई और नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में सहयोग के लिए सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किया है। अब बात करें अगर ग्रीस की, तो ग्रीस की राजधानी है एथेंस और ग्रीस की करेंसी है यूरो। तो साथ ही साथ आपको याद रखना है ग्रीस की मुद्रा के बारे में और राजधानी के बारे में। तो ग्रीस की मुद्रा है यूरो और ग्रीस की राजधानी है एथेंस। उन्नीसवां प्रश्न है, किस व्यक्ति को जी ट्वेंटी वार्ता हेतु भारत का शेरपा नियुक्त किया गया है? तो ये व्यक्ति हैं शक्तिकांत दास। तो आपको याद रखना है कि शक्तिकांत दास को जी ट्वेंटी वार्ता हेतु भारत का शेरपा नियुक्त किया गया है और, और शक्तिकांत दास इस पद पर 31 दिसंबर 2018 तक के लिए नियुक्त किए गए हैं और ये जी ट्वेंटी में बतौर भारत के शेरपा के रूप में डेवलपमेंट ट्रैक यानी कि विकास संबंधी वार्ताओं में भारत का पक्ष रखेंगे। तो स्टेट पीसीएस के लिए थोड़ा डिटेल में जाना जरूरी होता है, बाकी वनडे एग्जाम के लिए आपके लिए इतना ही जरूरी है कि हाल ही में शक्तिकांत दास को जी ट्वेंटी वार्ता हेतु भारत का शेरपा नियुक्त किया गया है। बीसवां प्रश्न है, हाल ही में किसे विश्व स्वास्थ्य संगठन का उप महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो यह है सौम्या स्वामीनाथन। और ये प्रश्न जो है अभी एग्जाम में पूछ भी चुका है, तो इसलिए आपके अगले एग्जाम के लिए और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। और ये महत्वपूर्ण क्यों बना, देखिए ये इस पद पर पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला है। तो मैंने आपसे पहले भी कहा है कि पहला अपॉइंटमेंट और पहला इवेंट बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो देखिए
अब थोड़ा सा डब्ल्यू एच ओ के फैक्ट पे चर्चा करेंगे। देखिए डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, जिसको हम कहते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल 1948 को। तो आपको यहाँ पे जो है तीन चीज़ें याद रखनी है। पहला कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का उप महानिदेशक नियुक्त किया गया हाल ही में डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन को, और ये इस पद पर पहुँचने वाली पहली भारतीय महिला हैं। और दूसरी चीज़ है कि आपको याद रखना है कि डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में और इसकी स्थापना हुई थी सात अप्रैल 1948 को। तो इसके हेडक्वार्टर के बारे में ज़्यादातर पूछता है, लेकिन अब पूछेगा कि हाल ही में किसे विश्व स्वास्थ्य संगठन के नए उप महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, तो यह डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन, और ये पहली भारतीय महिला हैं इस पद पर पहुँचने वाली, इसलिए इसके बारे में जरूर पूछेगा एग्जाम में।
तो ये वीडियो ही समाप्त होता है और अगले पार्ट में यानी कि पार्ट टू में हम कवर करेंगे प्रश्न संख्या 21 से। तो आपको हर पार्ट में लगभग 20 से 25 प्रश्न मिलेंगे और इस प्रकार से जो है हम टोटल पाँच से छः वीडियोज़ में पूरे के पूरे 2017 के करंट अफेयर्स को कवर कर लेंगे। तो ये वीडियो ही समाप्त होता है। Thank you.